आज मैं आप लोगों के साथ गुब्बारे जैसी गोल गोल puranpoli की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये इतनी सॉफ्ट बनी है कि मुँह में जाती एकदम घुल सी गई है। बच्चों को बहुत पसंद आएगी अगर आप उनको ये खिलाएँगे। और देखिए कितनी मुलायम, कितनी सॉफ्ट बनी है। महाराष्ट्र की ये सबसे famous डिश है जिसको आज मैं आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ। सेकेंड टाइम मैं बना रही हूँ और अभी क्योंकि गणपति चल रहे हैं तब ये प्रसाद के रूप में आप उनको चढ़ा भी सकते हैं। मेज़रमेंट के हिसाब से हमें सबसे पहले चने की दाल को तीन घंटा पहले भिगोना है। तो एक कप चने की दाल मैं ले रही हूँ जिससे करीब छः से सात puranpoli बन जाएँगी। एक कप चने की दाल को तीन घंटा भिगोने के बाद में आपने इसमें मिलाना है ढाई गुना ज़्यादा पानी। एक कटोरी दाल के साथ में आपने ढाई कटोरी पानी इसमें डाल के इसको बॉईल होने के लिए रख देना है। हम इसको बॉईल करेंगे करीब तीन से चार सीटी तक। तब तक हम आटा लगा लेते हैं। पाँच से छः puranpoli बनाने के लिए आपको आधा कप आटा चाहिए और आधा कप ही मैं इसमें मैदा मिला रही हूँ। वैसे बहुत सारे लोग इसको आटे के साथ ही बनाते हैं या बहुत सारे लोग इसको सिर्फ मैदे के साथ भी बनाते हैं। मैं मिक्सिंग करके बनाती हूँ। हमने मिलाना है इसमें चुटकी भर नमक और चुटकी भर हल्दी। हल्दी शुभ मानी जाती है इसलिए इसमें डालनी चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसको गूंथ लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। जब आपने आटे को आधा मीडियम तक गूंथ लिया तब आप इसमें मिलाएँगे देसी घी या फिर जो भी आप ऑयल खाते हैं उसको आप इसमें मिलाएँगे, जिससे जो puranpoli है एकदम मुलायम और सॉफ्ट बनेंगी और बिल्कुल भी वो क्रैक नहीं होगा आटा। क्योंकि जब भी आप पराठे वगैरह भी बनाते हैं तो उसमें आपको घी का मोइन ज़रूर देना चाहिए जिससे कि पराठे एकदम सॉफ्ट बनते हैं। आप देख रहे हैं कैसे आटा एकदम अभी छूट रहा है साइड साइड से। और लास्ट में हम इसमें फिर से थोड़ा सा घी ऐड करेंगे और इसको हम रख देंगे सेट होने के लिए। तब तक हम हमारा जो पूरन है उसको तैयार कर लेते हैं। इसको हम रखेंगे करीब आधे घंटे के लिए, जितनी देर में ये हमारा पूरन तैयार हो जाएगा। पूरन तैयार करने के लिए हमने जो हमारी चने की दाल है उसी से ही हमने पूरन तैयार करना है। ये आटा हमारा सेट है, इसको हम कपड़े से ढक के साइड में रख देते हैं। पूरन तैयार करने के लिए हमारी दाल भी रेडी हो चुकी है। देखिए इस तरीके से ये एकदम सॉफ्ट और मुलायम हो जाएगी। हम इसको कप, अ, किसी छन्नी में डाल के इसका पानी सारा निकाल देना है। सारा पानी निकल जाएगा और आपने दाल ले लेनी है। मैंने थोड़ी सी ज़्यादा दाल ये भिगोई है क्योंकि मुझे एक और डिश बनानी है, ये जो मैं नेक्स्ट आप लोग के साथ शेयर कर दूंगी। तो एक कटोरी मैंने ले ली है चने की दाल, तो इसमें हमें मिलाना है एक कटोरी से थोड़ा सा कम, अ, गुड़। गुड़ आप पाउडर वाला भी ले सकते हैं या इस तरीके का जो सॉफ्ट मुलायम वाली छोटे-छोटे से गट्टी आती है ये भी आप ले सकते हैं। एकदम आराम से ये क्रिस्प हो जाती है। तो चाकू से पहले हम इसको कट कर लेते हैं ताकि आराम से हमारा जो पूरन है उसमें मिक्स हो जाए। तो ये देखिए एक कटोरी के आसपास मेरी दाल है और एक कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने गुड़ ले लिया। मेजरमेंट ठीक से लीजिएगा, अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप इसमें ज़्यादा गुड़ भी ऐड कर सकते हैं।
अब हमने दाल को मैश कर लेना है। अगर आपके पास में मैशर है तो आप उसके साथ में कर सकते हैं, हाथ के साथ में भी बहुत अच्छे से आप कर सकते हैं। इसी में, इसी टाइम पर हम इसमें गुड़ को ऐड कर देंगे और इन दोनों को हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। ये अच्छे से मिक्स यानी कि ताकि दाल जब हम हमारे आटे में लगाएंगे तो दाल जरा से भी हार्ड नहीं, टाइट नहीं होनी चाहिए, नहीं तो वो रोटी में से निकल जाती है जैसे। तो हमने अच्छे से मिक्स करके इसको एक कढ़ाई में, कढ़ाई मैंने थोड़ी देर पहले ही गर्म होने के लिए रख दी थी और फिर मैंने उसको मीडियम आंच पे कर दिया है। मैंने इस कढ़ाई में कुछ नहीं डाला है, ना घी डाला है, ना तेल डाला है। इसी में सीधा हम डायरेक्ट दाल को जो कि हमने गुड़ के साथ में मिक्स की है, इसको अब हम पकाएंगे। इसको पकाते वक्त कभी आपको थोड़ा सा तेज आंच करना होगा, कभी सिम आंच करना होगा, लेकिन चलाना आपने इसको लगातार है। ये बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए और क्योंकि इसमें गुड़ है तो गुड़ जल्दी से जल जाता है, इसीलिए आपको लगातार इसको चलाना होगा। बहुत ज़्यादा तेज आंच मत करिएगा, नहीं तो आपका गुड़ जल जाएगा। मुश्किल से तीन से चार मिनट में देखिए इस तरीके से ये एकदम सूखा सूखा सा हो जाएगा और इसका जो पानी है पूरा सूख जाएगा। अब इसको कैसे देखेंगे ये पक गया है, इसके लिए एक तरीका है। आप एक चम्मच लेंगे और उस चम्मच को आप इस आटे में लगाएंगे। अगर वो चम्मच खड़ी है यानी कि आपका जो बैटर है ये तैयार है। इसमें मैं डाल रही हूँ कुटी हुई हरी इलायची। आप हरी इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं, मुझे कुटा हुआ थोड़ा सा मुंह में आता है, अच्छा लगता है, ये डालना है। और इसके साथ ही आप इसको हल्का सा मिक्स करके इसके ऊपर से तुरंत से डालना है आपने जायफल को कद्दूकस करके। जायफल ज़रूर डालिएगा क्योंकि यही इसका ओरिजिनल फ्लेवर देता है। तो जायफल कितना डालना है, बहुत थोड़ा सा, मतलब चुटकी भर भी अगर पाउडर आपको मिल जाता है तो मैं कद्दूकस करके जैसे ले रही हूँ, आप पाउडर भी इसका ले सकते हैं। उसके बाद में वापस इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ठंडा करने के लिए रख देते हैं। अब हमने पूरन की जो गोलियां बनानी है आटे में लगाने के लिए उसको देख लेते हैं। आटा देखिए कितना एकदम सॉफ्ट और मुलायम बना है। इसकी पूरन, puranpoli जो होती है वो बहुत अच्छी एकदम मुलायम मुलायम सी बनती है। आटे को इसलिए पहले से लगाते हैं। अब देखिए पूरन हमारा तैयार है। हम इसकी छोटी छोटी सी गोली बना के आटे की जो लोई है उसके अंदर स्टफिंग करना है। जैसे आप पराठा की स्टफिंग करते हैं वैसे ही आपने इसमें भी स्टफिंग करनी है। तो पहले हम लोग जो हम, हमने रोली बनाई है उसके अंदर इस तरीके से डाल के दबाते दबाते आपने इसको बंद कर लेना है, इस तरीके से सील कर लेना है। जिस तरीके से मैं पूरन आपको बता रही हूँ, अगर आपने इस तरीके से तैयार किया तो आपकी जो puranpoli है एकदम मुलायम मुलायम और सॉफ्ट बनने वाली है। हम आटे, आटे से भी इसको गूंथ सकते हैं, जैसे आप लोई को आप पराठा जैसे बनाते हैं वैसे, नहीं तो आप थोड़ा सा मैदा लगा के भी इसको कर सकते हैं। जो लोग मैदे का खाते हैं वो हल्का सा मैदे का ऊपर से पाउडर छिड़क लेते हैं ताकि अच्छे से बिल जाए। आप देखिए इस तरीके से आपने चारों तरफ से इसको हल्के हल्के हाथ से चलाते चलाते इसको फैला लेना है। अगर आप पूरन को सही तरीके से पकाते हैं तो बिल्कुल भी वो बाहर नहीं निकलता है। और देखिए रोटी जो हमारी puranpoli बनी है कितनी सॉफ्ट और एकदम पतली बनी है, बिल्कुल भी कहीं से हमारा जो पूरन है निकला नहीं है। हल्की आंच के ऊपर ही आपने इसको पकाना है।
एक साइड से जब ये हल्का सा पक जाए तब आप इस पर घी लगा के इसको पलट देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि इसमें गुड़ होता है और गुड़ बहुत जल्दी जल जाता है। हल्के हाथों से हल्के से आंच के ऊपर आपने इसको पकाना है और देखिए कितनी सॉफ्ट एकदम फूली फूली सी puranpoli हमारी तैयार है। बच्चे भी इसको बहुत आसानी से खाएंगे और बहुत स्वादिष्ट लगती है, तो बिल्कुल ना नुकुर नहीं करेंगे। गणपति अभी जैसे चल रहे हैं तो आप गणपति जी के लिए भी इस प्रसाद को तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इतनी स्वादिष्ट सी puranpoli बनी है। मैं झटपट चार पांच puranpoli और फिकवा लेती हूँ ताकि इनको फिर भोग भी लगाया जा सके और खिलाया भी जा सके। तो ये देखिए लास्ट puranpoli है मेरी जो कि अभी मैं पका रही हूँ। ऐसे ही इसी तरीके से अगर आपको puranpoli बनाते हैं तो मुझे ज़रूर बताइएगा। आपके यहाँ पर puranpoli में और आप क्या डालते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि नया नया चीज़ें सीखने रहना चाहिए हमेशा। और क्योंकि मैं महाराष्ट्र में रहती हूँ, महाराष्ट्र में puranpoli में और क्या आप लोग डालते हैं ये आप मुझे ज़रूर बताइएगा। तो देखिए झटपट पक के तैयार हो गई हैं मेरे puranpoli और इनको अभी देखिए हाथ में मैं लेके दिखा रही हूँ, इतनी मुलायम इतनी सॉफ्ट बनी है।